स्वागत है आपका एक नए वीडियो में जिसमें बात करने वाले हैं एयरफोर्स का फुल रिव्यू। फर्स्ट शिफ्ट में क्या क्या क्वेश्चन आया, क्या सारा चीज़ डिस्कस करेंगे। और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन को दबा लीजिए ताकि आपको रेगुलर update मिलते रहे। इसका सारा pdf हम टेलीग्राम पे पहले ही प्रोवाइड करा चुके हैं और इसमें सॉल्व करके भी बता देंगे कुछ, और आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, चाहे वो फिजिक्स हो, इंग्लिश हो, मैथ्स हो, सारा चीज़ डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा समय न लेते हुए। थोड़ा लेट इसलिए हो गया, डिले इसलिए हो गया क्योंकि हमारा जो माइक था वो स्टार्ट हो चुका है। चलते हैं, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए और रिव्यू शेयर करने के लिए नंबर है हमारा। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप इस पर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर ताकि हमें मोटिवेशन मिले, और लाइक करना नहीं भूलिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा। जैसे कि आपको पहले फिजिक्स में, फिजिक्स का क्वेश्चन देख लेते हैं। फिजिक्स में पूछा गया था दाब का विमीय सूत्र, सॉरी हाँ, दाब का विमीय सूत्र। तो दाब का विमीय सूत्र क्या होता है? तो दाब का विमीय सूत्र होता है, दाब का आपको फॉर्मूला हमने बताया था, आपने वीडियो देखा होगा था हमारा, P equal to F upon A, बल बटा क्षेत्रफल। बल का क्या होता है? बल का बीमा होता है M L T minus two but और एरिया का एल स्क्वायर। एक एल से एक एल कट गया, एम एल इनवर्स टी के पावर माइनस टू, ये दाब का हो गया बी एच। और उस दूसरा, वेट करिए थोड़ा, हाँ हाँ सॉरी, दूसरा क्वेश्चन था दोस्तों बी एच वक्र में, ये जैसे ये चित्र हमने बनाया गया है, जैसे कि ऐसे चित्र बना लेना है और ऐसे करके कुछ चित्र दिया था, मतलब ऐसे चित्र, और ये जो है यहाँ से, यहाँ से, और ये बी एच वक्र में किस चीज़ की हानि होती है, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऊर्जा की हानि होती है। और बात करते हैं तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन था शायद एल लंबाई की, एल लंबाई का एक, एक लंबाई का छड़ जो है क्षेत्र से मतलब प्रवाहित किया जाए, अभी समांतर होगा कि मतलब समांतर था कि परपेंडिकुलर लंबवत था, इसमें मतलब कुछ ऐसा नहीं मिला हमको, लेकिन आप दोनों क्वेश्चन आ सकता है। इसमें पूछा था विद्युत वाहक, विद्युत वाहक बल बताएं, तो विद्युत वाहक बल इसमें अगर पूछेगा तो ऐसे बताएं, ई बराबर V L B, V L B, ठीक है। और या अगर इसमें धारा पूछ लेता तो आई बराबर V L B upon R, V L B upon R का यूज़ करेंगे। और बात चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या था, एक कॉन्स्टेंशन में एक नियत धारा से एक नियत ए त्वरण, ए नियत त्वरण से, मतलब त्वरण नियत से, जो त्वरण था नियत से बढ़ रहा है, तो एक कंटेनर है, कंटेनर है ये कंटेनर, जैसे मान लीजिए एक कंटेनर है और ये नियत त्वरण से बढ़ रहा है ए से एक्सेलरेशन से, तो ये जो इसमें रखा है इसका पानी जो है, पानी जो है पीछे की तरफ पानी का तल ऊपर उठ जाएगा, पीछे की तरफ जो है पानी का तल ऊपर उठ जाएगा। अब बात करते हैं पांचवा क्वेश्चन, सॉरी पांचवा क्वेश्चन था दोस्तों, ये ऐसा एक चित्र बना दिया गया था और Q one Q two Q three, Q one Q two Q three, ये था एफ वन एफ टू, ये था एफ टू एफ थ्री, और इन्हीं दोनों के बीच के मान पूछा गया था, F one F two upon F two three के बीच का जो वैल्यू इसके, इसके हिसाब से आपको यहाँ पे हमने बता दिया वन अपॉन एन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक मतलब कि फॉर्मूला से, बल आघूर्ण के फॉर्मूला से क्वेश्चन आया था, न्यूमेरिकल आया था, टो बराबर आर गुने एफ, आर वेक्टर गुने एफ वेक्टर, मतलब कि आप इसको देख सकते हैं, इससे क्वेश्चन आया था। उसके बाद बात करते हैं सातवां क्वेश्चन था, प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करता है। तो बहुत से बच्चे जो सिर्फ फॉर्मूला जानते हैं वो बोल देंगे कि प्रतिरोधकता तो प्रतिरोध पर भी निर्भर करता है, एरिया पर भी निर्भर करता है, लेकिन लंबाई पर भी निर्भर करता है। लेकिन प्रतिरोधक फॉर्मूला से आपको देखिएगा तो आप इसको भी टिक कर देगा, इसको भी टिक कर देगा, इसको भी टिक कर देगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। प्रतिरोधकता जो है किस पर निर्भर करता है, प्रकृति पर, नेचर पर निर्भर करता है, और किस पर निर्भर करता है, और टेम्परेचर पर निर्भर, तापमान पर निर्भर करता है। प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करता है, प्रतिरोधकता निर्भर करता है टेम्परेचर पे और पदार्थ की प्रकृति, नेचर पे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ क्या है दोस्तों, पेंडुलम में माध्य स्थिति पर आप पूछ भी पूछ सकता है, त्वरण पूछ सकता है, माध्य स्थिति पर त्वरण, माध्य स्थिति पर गतिज ऊर्जा, माध्य स्थिति पर स्थितिज ऊर्जा, कुछ भी पूछ सकता है। तो ये जैसी है, ये पेंडुलम हो गया, इसके माध्य स्थिति पर यहाँ पे पूछा गया था। तो माध्य स्थिति पर मान लीजिए यहाँ पे क्या क्या, इसका सारा क्वेश्चन जो भी बनेगा सारा क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे भी जो होता है मैक्सिमम होता है, वेग क्या होता है अधिकतम होता है, और गतिज ऊर्जा भी अधिकतम होता है। उसके बाद यहाँ पे वेग मिनिमम हो जाएगा, मतलब यहीं पे बात कर रहे हैं, यहीं पे बीच पे वेग मैक्सिमम तो वेग मिनिमम हो जाएगा, के मैक्सिमम मतलब कि काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम तो क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी मिनिमम हो जाएगा, sorry potential potential energy, sorry potential energy लिख लीजिए, स्थिति ऊर्जा यहाँ पे मिनिमम हो जाएगा। और यहाँ पे जब पूछेगा, जब यहाँ पे पूछेगा तो भी भी मिनिमम हो जाएगा, भी मिनिमम, के मिनिमम मतलब काइनेटिक एनर्जी मिनिमम, और पी यहाँ पे मिनिमम था तो यहाँ पे पी क्या हो जाएगा मैक्सिमम हो जाएगा, और भी मिनिमम था यहाँ पे भी मैक्सिमम था तो यहाँ पे भी मिनिमम हो जाएगा, यहाँ पे भी मिनिमम लिख दिए सॉरी, यहाँ पे भी मैक्सिमम, के मैक्सिमम और, और जो त्वरण होता है वो भी मिनिमम हो जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा त्वरण maximum, V maximum sorry V minimum, K maxi K minimum और पी मैक्सिमम। इसमें बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन के धरातल से कितनी ऊंचाई पर फेंका जाए कि मतलब इतनी ऊंचाई पर जी का मान जो हो जाएगा, जी का मान जी बाई सिक्स था कि जी बाई सिक्सटीन था, ये क्लियर नहीं हो चुका है, तो इस फॉर्मूला से आपको सॉल्व करना है। जी बाई अगर सिक्स होगा तो जी डैश की जगह पे जी बाई सिक्स कर लेना है और G equal to one minus two H upon R. इससे आपको सॉल्व करना है। जी से जी कट जाएगा, वन अपॉन सिक्स बच जाएगा, वन अपॉन सिक्स और सॉरी हाँ वन अपॉन सिक्स वन अपॉन सिक्स बच जाएगा, और उसके बाद बच जाएगा one minus two H upon R, one minus two H upon R. इसको इधर वन को लेके आएंगे तो फाइव बाई सिक्स हो जाएगा, उसके बाद टू एच अपॉन आर, उसके बाद आपको सॉल्व कर देना है। अगर इससे कोई भी क्वेश्चन पूछे जी का मान G by six, G by sixteen, G by fourteen कुछ भी, तो यहाँ पे आप जी डैश की जगह पे रख के आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं इसी फॉर्मूला से। अब बात कर लेते हैं question number ten. Question number ten जहाँ थर्मोडायनेमिक्स से, थर्मोडायनेमिक्स से क्वेश्चन था, आ, दिया था, था डब्लू बराबर जीरो, मतलब कार्य जीरो दिया था, और जो डेल क्यू था वो घट रहा है, डेल क्यू मतलब ऊष्मा जो है घट रहा है, तो ताप पूछा गया था, ताप पूछा गया, टेम्परेचर पूछा गया था। तो आप फॉर्मूला होता है del Q upon del U plus del W. ये थर्मोडायनेमिक्स का फॉर्मूला, इससे क्वेश्चन पिछले बार भी आया था, इस बार भी क्वेश्चन आ गया है। इस चैप्टर से थर्मोडायनेमिक्स से इस इसको इस मतलब फॉर्मूला से क्वेश्चन आता ही आता है। और डेल क्यू बराबर यहाँ पे देख लीजिए घट रहा है, डेल क्यू का मान जो है घट रहा है, और डेल you क्या दिया है, डेल you नहीं दिया है, डेल डब्ल्यू का मान जीरो दिया है, और डेल डब्ल्यू का मान जीरो दिया है तो यहाँ पर टेम्परेचर, जब ऊष्मा घटेगा तो टेम्परेचर भी घटेगा, और टेम्परेचर सॉरी ऊष्मा घटेगा तो आंतरिक ऊर्जा ये घटेगा, ये इसको यू बोलते हैं आंतरिक ऊर्जा, और आंतरिक ऊर्जा डायरेक्ट रिलेटेड होता है ताप से, टेम्परेचर से। आंतरिक ऊर्जा अगर घटेगा तो क्या हो जाएगा, ताप भी घट जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा घटता है, ताप घटता है। नोट कर लीजिए। अब बात करते हैं ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर पे दिया है, ऐसा कुछ दिया था ऐसा, उस पर प्रकाश आ रहा है I think, तो इसमें, इसमें क्या होगा, क्या चेंज होगा, मतलब क्या चेंज नहीं होगा। तो इसमें जो चेंज पहले समझ लीजिए चेंज क्या क्या होगा, लेमडा चेंज होगा, तरंगदैर्ध्य चेंज होगा, वेग चेंज होगा, और क्या चेंज होगा, इंटेंसिटी चेंज होगा। लेकिन जो आवृत्ति दिया है, आवृत्ति फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी जो है चेंज नहीं होगा। ये थे टोटल फिजिक्स क्वेश्चन। और भी क्वेश्चन हमको मिलेगा तो आपको pdf प्रोवाइड करा देंगे Telegram चैनल पे। अच्छा लग रहा है दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जितना से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर हो सके, ताकि और भी बच्चों को हेल्प मिले कि आगे अगला शिफ्ट में क्या कैसा पेपर रहेगा। अब बात कर लेते हैं इंग्लिश का। इंग्लिश का पेपर में क्या है, क्वेश्चन दिया था डील सेट। आपको बोला था मैंने कि डील, आपको हमने बोला था, सॉरी ये क्वेश्चन हमने अपने प्रीवियस सॉरी ये क्वेश्चन हमने कराया था आपको, जस्ट वेट। हाँ दोस्तों ये है इंग्लिश का पेपर फर्स्ट शिफ्ट का। डील, डील के साथ पूछा गया था प्रीपोजिशन था। डील के हमने आपको बताया था डील के साथ दो प्रीपोजिशन लगता है, एक इन और एक विथ। इन लगेगा कम, डील इन बिजनेस, जब बिजनेस का बात आएगा तो डील इन लगेगा, और जब पर्सन के साथ डील करना होगा तो डील विथ पर्सन। ये आप नोट कर लीजिए। दूसरा आया था एडमायर का, प्रशंसा का, इसका एडमायर का आई थिंक एंटोनिम था कि साइनोनिम ध्यान नहीं है। एडमायर का अगर साइनोनिम पूछे तो प्रेज हो जाएगा, प्रशंसा करना होता है, और इसका जो जिस प्रशंसा दूसरा इसका आलोचना करना इसका एंटोनिम हो जाएगा। बात कर लेते हैं तीसरा क्वेश्चन था हाइंडर। हाइंडर का क्या होता है? हाइंडर मीन्स हिंडर मीन्स होता है बाधा डालना, तो इसका हो जाएगा आंसर साइनोनिम इम्पासे हो जाएगा। और उसके बाद बात करते हैं चौथा नंबर जो क्वेश्चन था पैसिव वॉइस दिया था बनाने के लिए, people will make him king, people will people people sorry people will make him king. तो इसमें बहुत से बच्चे क्या करेंगे, किंग को डायरेक्ट उठाएंगे और सब्जेक्ट के जगह पे पुट कर देंगे, लेकिन यहाँ पे किंग क्या है, सब्जेक्ट नहीं है, किंग एक कॉम्प्लीमेंट की तरह यूज होगा। तो यहाँ पे हिम क्या हो जाएगा, हिम एक सब्जेक्ट की तरह यहाँ पे यूज होगा ऑब्जेक्ट, तो ही उठेगा और विल के साथ will be, he will be made, he will be made king by people. आप इसको नोट कर लीजिए। चलते हैं ग्रेटफुल। ग्रेटफुल के साथ grateful to me, grateful to me, grateful के साथ टू प्रीपोजिशन लगता है तो ग्रेटफुल टू मी इसका हो गया। उसके बाद बात कर लेते हैं, क्वेश्चन था द स्टूडेंट विल फेल, यहाँ पे डैश दिया गया था, he does not work hard, the student will fail if does not work hard दिया था ऑप्शन में, अनटिल दिया था, इफ दिया था, अनलेस दिया था, आई थिंक और कुछ ऑप्शन होगा एक चौथा। तो इसमें दोस्तों ना अनटिल यूज होगा ना अनलेस होगा। ऐसा क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे अनटिल अनलेस जो भी है निगेटिव, निगेटिव वर्ड है, और निगेटिव सेंस में आप पहले ही निगेटिव दिया है तो निगेटिव दो निगेटिव एक जगह नहीं हो सकता, इसलिए यहाँ पे इफ का यूज होगा। और क्वेश्चन दिया था the team of doctors is oblique are, उसके बाद दिया था डैश डैश और कुछ दिया होगा, तो इसमें क्या लगेगा, इज लगेगा कि आर लगेगा। बहुत से बच्चे डॉक्टर्स देखेंगे बोलेंगे प्लूरल है और आर को टिक कर देंगे और निकल जाएंगे, लेकिन यहाँ पे ऑफ जो प्रीपोजिशन है वो किस चीज़ को दर्शाएगा, ऑफ जो प्रीपोजिशन यहाँ पे लगा है वो द टीम ऑफ जो कि सिंगुलर को निर्देशित करेगा, सिंगुलर को दर्शाएगा। तो सिंगुलर के लिए आप क्या यूज़ करिएगा, सिंगुलर के लिए आप यूज़ करिएगा इज। क्या यूज करिएगा, सिंगुलर के लिए आपको यूज इज यूज कर लेना है। अब बात करते हैं फुटाइल। फुटाइल का जो इसका पूछा गया था, फुटाइल का पूछा गया था सिनोनिम। तो फुटाइल का मतलब होता है फूटी किस्मत, मतलब समझिए यूजलेस, जो कि वेस्टफुल हो, यूजलेस हो। और इसका एंटोनिम पूछ दे तो प्रोडक्टिव हो जाएगा, प्रोडक्टिव। अब बात करते हैं एम्बिगस। एम्बिगस का पूछा गया था एंटोनिम। एम्बिगस का मतलब होता है नॉट क्लियर, जो मतलब कि दो, एक बार बोला जाए उसको दो शब्द मतलब कि दो मीनिंग निकले उसको एम्बिगस बोलते हैं। तो उसका आंसर हो जाएगा एम्बिगिटी। और एंटोनिम पूछ लेगा तो क्लियर हो जाएगा, ऑब्वियस हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं, दिया गया था अगर एक क्वेश्चन था ऐसा कुछ करके वाटर और लैंड, मतलब कि वाटर जब भी रहेगा कोई चीज़ वाटर पर रहता है तो इन वाटर पानी में, और लैंड के लिए क्या दिएगा, आई थिंक ऑन लगेगा, ऑन लैंड।
इसको आप देख लीजिएगा थोड़ा सा, ये मिस्टेक क्या ऐसा कुछ क्वेश्चन था शायद। और ये क्वेश्चन है ग्यारह नंबर मॉर्नफुल। मॉर्नफुल का साइनोनिम पूछा गया था। मॉर्न मतलब क्या होता है, मॉर्न मीन्स सैड होता है, तो हो जाएगा लिटिल और ए लिटिल द लिटिल से कॉन्सेप्ट एरर में क्वेश्चन आया था, तो इसको हम सबसे पहले बता देते हैं। क्रोकोडाइल टीयर्स ये पूछा गया था idioms and phrase, idioms and phrase crocodile tears means false tears, false tears जो कि आंसू, मगरमच्छ के आंसू रोना। और एक क्वेश्चन आया था वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से, a well experience person, well experience person का इसका क्या हो जाएगा, वेटरन हो जाता है, जो कि अनुभवी बोलते हैं उसको वेटरन। और दिया गया था टर्स, टर्स का साइनोनिम शायद था, तो टर्स का मतलब हो जाएगा ब्रीफ करना, इसका ब्रीफ हो जाएगा। अब लिटिल और ई लिटिल को हम समझा देते हैं थोड़ा सा, आप समझ लीजिए ये लिटिल है और एक और यहाँ पे मान लीजिए कुछ भी नहीं है। जब थोड़ा सा का बात आएगा, मान लीजिए थोड़ा सा, रुक जाइए थोड़ा कलर चेंज कर ले, मान लीजिए ये लिटिल है, यहाँ पे लिटिल है और ये हो गया और यहाँ पे कुछ भी नहीं, तो ये लिटिल जब थोड़ा सा रहेगा, थोड़ा सा मात्रा, थोड़ा सा मात्रा रहेगा, रहेगा तो ए लिटिल यूज करेंगे। अब ये कुछ ज़्यादा है, थोड़ा एकदम ना मात्रा का है, नौ के बराबर है, तो ए लिटिल, थोड़ा सा कुछ है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे लिटिल हो जाएगा, और थोड़ा सा कुछ है तो ए लिटिल, और यहाँ पे जितना है सब, मतलब कुछ भी जो भी है वो सारा चीज़ जितना है सब, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, द लिटिल का यूज़ कर लेंगे। तो ये था सारा क्वेश्चन, और सेकंड शिफ्ट में जल्द ही मिलेंगे जैसे ही उसका एग्ज़ाम होता है। तो दोस्तों अगर अच्छा लगा हो तो शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि क्वेश्चन मतलब कैसा था। क्वेश्चन हमारे ख्याल से इंग्लिश का पेपर इजी था, फिजिक्स में थोड़ा सा हाई जा सकते हैं, और मैथ्स में आपको थोड़ा सा मतलब मीडियम लेवल फिजिक्स का, और मैथ्स का उतना भी हार्ड नहीं था। मैथ्स में भी, मैथ्स का क्वेश्चन इसमें नहीं लिए गए, उसको हम टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा देंगे। तो चलिए दोस्तों, और रिव्यू शेयर करने के लिए इस नंबर पे आप मैसेज करिए seven five six three eight three zero one four six. Pariksha app का से क्वेश्चन बहुत ही एज मिल रहा है, तो उससे भी आप हम कोड यूज़ कर सकते हैं परम फिफ्टी, और बाई करते, बाई करते समय यूज़ कर लीजिएगा परम फिफ्टी, और वहाँ पे फिफ्टी परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, अच्छा लगा हो तो शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि और भी बच्चों को हेल्प मिले। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। जय हिंद, जय भारत।